आईए दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं एक नए kingdom की जिसका नाम है बह्मनी kingdom देखें बह्मनी kingdom कब बनता है अगर इसको इस तरह से देखें तो हमारे exam में कभी यह पूछ दे कि पहले या बाद में विजयनगर के तो याद रखना है विजयनगर के बाद में तो बह्मनी kingdom अल्मोस सेम समयंबे हो रहा है लेकिन थोड़ा बाद में 1347 AD से लेकर 1538 तक ये kingdom रहेगी इस वक्त कौन सा रूल है फिर से वही बता देता हूँ तुगलक का रूल है और ये जो तुगलक empire है ये जो चौदमी शताबदी में थोड़ा confusion होता है दिली सलतनत में महां rebellions हो रहा है इसके कारण क्या होता है numerous kingdoms बनते हैं एक विजयनगर हमने देखा दूसरा हम देखते हैं कि यहाँ पर बह्मनी भी बनता है और इसमें one of the earliest among them as it is written is बह्मनी kingdom which was founded by a person named Hasan Gangu. Hasan Gangu नाम के वक्ती ने इसका स्थापना किया अब दिखी दोस्तों हसन Gangu 1347 से 1358 मतलब अगले 11 साल तक सत्ता पे काविज रहा एक सेड़े थ्रोन एक गुल बर्गा यह याद रखना है और टाइटल क्या लिया मुझफर अलावदीन बह्मन शाह और इसी के कारण बह्मन के कारण डाइनेस्टी का नाम हो गया बह्मनी तो यह याद रखना है बह्मनी किंग्डम का नाम बह्मनी क्यों पढ़ रहा है क्योंकि पहले टाइटल जो होल्डर है उन्होंने अपने डाम में बह्मन रखा है तो बह्मनी किंग्डम और यह कब तक जाएगा 1538 अब देखे दोस्तों यहाँ नेक्स 211 साल में बहुत सारे राजाओं का रूल तो यह हो गया मुहमत शाह 1 और इसने एक साउंड एड्मिनिस्ट्रेटिव सिस्टम की स्थापना की फाउंडेशन रखा लेकिन यह एक तानाशाही रूल जिसको कहेंगे एक तानाशाह टाइप का इंसान था लेकिन यह चीज हमको याद रखना पहली बार गन पाउडर का प्रियोग भारत में इस वेक्ति ने किया था और दोस्तों यह सवाल बहुत ही confusion create करता लोगों को कई लोगों को लगता यह बाहर से आया था मुगलों ने लाया था जी नहीं मुगल भी यूज करते हैं लेकिन हमने पहले से यूज कर रखा था गन पाउडर मुहमत शाह 1 ने उनके बाद एक रूलर आता है फिरोज शाह बहमन जो की grandson है अलाउदीन बहमन शाह का और ये हमेशा विजयनगर इंपायर से लड़ रहा है तो यहाँ पे दोस्तों कोई भी नाम बहुत इंपोर्टेंट नहीं है भूल भी जाहिएगा इस स्लाइट को कोई दिक्कत नहीं है अ एक और नाम एहमद शाह वन जो 1422 से 1435 ये फिरोज शाह को सक्सीड करते हैं और ये बहुत इंपोर्टेंट है इसने अपना कैपिटल गुलबर्गा से बीदर लेके चले गए ये अमारे एक्जाम के लिए इंपोर्टेंट कौन कैपिटल को चेंज करता है गुलबर्गा से बीदर तो ये याद रखिए इसके अलावा याद रखें एहमद शाह वन को वली सेंट भी कहा जाता था बिकॉज ये सूफी सेंट येसु दराज के साथ बहुत सम्मिलित रहता था उसके साथ असोसियेटेड रहता था तो ये दोनों फैक्ट हमारे एक्जाम के लिए बहमन साल के लिए ही रूल कर रहा है क्या होता है ये भी एक ताना शाह है टाइरेंट रूलर है लेकिन इसने एक बड़ा importante काम किया मोहंद गवन को अपोइन किया अपने प्राइम मिनेस्टर के तौर पे तोर पे दोस्तों ये इंपोर्टेंट है ये व्यक्ती बहुत इंपार्ट हुमायू शाह उतना इंपॉर्टन नहीं है एक ही चीज याद रखना है इसके बारे में कि किसने महम्मद गवन को अपना प्राइम मिनिस्टर नुक्त किया या पोइंट किया तो याद रखने के लिए कि हुमायू शाह ने अब इसका एक निकनेम भी था जालिम हुमायू बिकॉज ये तानाशा टाइप का रूलर है इसको नीरो ऑफ दे इस्ट भी कहा जाता है दोस्तों ये फैक्ट है इसको याद रखिए अब दोस्तों आईए महमूद गवन के बारे में ये इस इंपायर को इसके पीक पर पहुचाता है महमूद गवन के गाइडेंस में ये इंपायर अपने पिनाकल जनिक पर जाता है गवन हुमायू जो पिछला राजा था उसके एक इन्फैंट मतलब संतान जो छोटा बच्चा था उसको नया किंग घोशित करता है देखें महमूद गवन जो है बहुत अच्छा तरीके से रूल कर रहा है लॉइन ओर्डर मिंटेंड कर रहा है वार्स लड़ रहा है उडिसा में जीत रहा है विजयनगर जीत रहा है जो समुद्री लुटे रहे हैं पाइलेट्स है अरेवियनसी में उनको हरा रहा है पहली बार ये लोग मराथा फाइटर्स को भी अपने आर्मी में रिक्रूट करते हैं बहुत बड़ी संक्या में इसके अलावा बहमनी इंपार, कॉंकन, गोवा, कृष्ण गोदावरी, डिल्टा सब जगों पे कमारी है लेकिन यहाँ पे एक दिक्कत है दिक्कत क्या है कि यह जो गवन है यह भारतिय मूलका नहीं, यह बाहरी है मतलब यह पर्शियन इमाइगरेंट था और इस कारण क्या हो रहा जो भारतिये नोबल्स थे इनको दकीनी नोबल्स कहते है दकीनी मतलब साउथ वाले वो जेलस फील करने लगे और इन्होंने एक कंस्पेरिसी की और इस आदमी को मरवार दिया मुहम्मद शाह 3 के हाथो प्रॉब्लम क्या हुई? यह बंदा जब तक था रूल अच्छे सा चल रहा था अब नहीं चलेगा क्योंकि इसके बाद के जितने भी रूलर हैं सारे वीक हैं अच्छे नहीं हैं और बहुत जल्दी क्या होता है इस पूरे इंपायर का देथ आने वाला है मुहम्मद शाह 3 के सारे रूलर्स वीक और इंकेपेबल है उसके उत्राधिकारी और लास्ट प्रिंस कौन है कलिमुला जिसको मार दिया जाता है उसके वजीर आमिर अली बारित के द्वारा और इसके बाद वो अपना डाइनेस्टी शुरू करता है बारित शाही डाइनेस्टी बीदर में दोस्तों यहां से यह बह्मनी किंग्डम बढ़ जाती है और पांच सेमी इंडिपेंडेंट किंग्डम बन जाता है जिसके बारे में हम लोग अब चर्चा करेंगे पहला चर्चा होगा बीजापूर का 1489 से 1686 लंसम में यह किंग्डम रहती है फाउंडर कौन है यूसुफ आदिल शाह इसके अलावा इस डाइनस्टी के लोग शिया सेक्ट को बिलॉंग करते हैं आबिच्शावान इस बीजापूर आर्मी के लीडर है जो की गोलकंडा, बीदर और एहमद नगर के साथ बैटल अफ तालिकोटा में विजयनगर के सुलर था लेकिन इसके बाद इस डाइनस्टी का रूल घटने लगता है दोस्तों बीजापूर से रिलेक्टेड हमारा आर्टेन आकिटेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको हम लोग नेक्स स्लाइड में करेंगे यहाँ पर एक ही चीज़ देखना है कि कब तक ही 1686 मतलब और अंगजेब ने इसको एनेक्स कर लिया तो अगले स्लाइड में देखिए यह आदिल शाह जो है बड़े ही बेहतरीन आर्ट इन आकिटेक्चर के छेतर में है इन्होंने कुछ बेहतरीन बिल्लिंग्स बनाई है अपने एरिया में और यह याद रखिए इबराही इम्राहीम रोजा, मॉनुमेंट का नाम है, इम्पोर्टंस क्या है, यह टॉम है इम्राहीम आदिल्शाह का और इसकी कुईन ताज सुल्ताना का, गगन महल यह क्या है एक पैलेस है जिसको बनाया अली आदिल्शाह ओन ने और यह रॉयल पैलेस है, इसके अलावा गोल गु गोलकंडा और ये 1512 से 1687 फिर से यहीं पर दिख रहा है कि इसको कौन अकुपाई करेगा औरंगजेब तो इसको कौन फाउंड करता है कुतुब शाह और ये डाइनस्टी नाम आता है कुतुब शाही तो यहीं पर दोस्तो एक टाइप का क्वेशन आता है जिसमें ये पाचों किंडम लिख देगा और उनके डाइनस्टी का नाम आपसे पूछ देगा तो पिछला था आदल शाही डाइनस्टी ये हो गया कुतुब शाही डाइनस्टी यहां का ग्रेटेस्ट रूलर इबराहिम कुतुब खान इसलिए नाम आ गया कुतुब शाही डाइनस्टी का साल नहीं आद रखना है दोस्तों और ये अच्छा लीडर है, टॉलरेंट लीडर है, सेकुलर लीडर है, तेलगू लिटरेचर का बहुत बड़ा पैटरन है और इसलिए इसका नाम भी पड़ा मलिका बरम, गोलकंडा आर्मी को ये बैटल अफ तालिकोटा में लीड कर रहा थ और सिटी को भी इसने स्टाबलिश किया था, किंग्डम को और अंगजेब जैसे मैंने शुरू में ही कहा, 1687 में कैप्चर कर लेता है, गोलकंडा के बाद एहमद नगर 1490 से 1633, बहुत क्लियर है, यहां पे कौन होगा, शाह जहां है, मुगल रूलर जिसने इसको निजाम शाही डाइनस्टी, तो हमने देखा आदिल शाही हमने देख लिया, हमने कुतुब शाही देख लिया, अब हम देख रहे हैं निजाम शाही डाइनस्टी, मलिक एहमद नगर डिस्ट्रिक को फाइन करता है, बहुत इंपोर्टेंट है, यह याद रखिएगा, कौन से लोग आर्मी को लीड कर रहे थे अपने-पने इंपायर की तरफ से दोस्तों एहमद नगर में एक important नाम जो आपको हमेशा रखना है वो है चांद बीबी का शोलवी शताबदी में चांद बीबी जो डॉटर थी हुरसेन निजाम शाहवान की वो डी-फैक्टो रूलर बनी एहमद नगर की मुगल आर्मी के खिलाफ लड़ती भी है लेकिन सोलो सो वी शताबदी में इनकी मौत हो जाती है मिर्टी हो जाती है शी डाइज और कौन मारता है उनको उनका अपना जेनरल याद रखने की बात है याद रखिए इस नाम को बहुत इंपोर्टेंट है हमारे एक्जाम के पस्पेक्टिव से बिलकुल आएगा सवाल इनके उपर इनके दित के बाद बहुत जल्दी एहमद नगर कींडम का डिकलाइन शुरू हो जाता है रिवाईव की कोशिच की जाती है मलिक अंबर के द्वारा जो की एक स्लेव था जो मुगल की खिलाफ लड़ भी चुका था और गुरिला वारफेर में बहुत बहतरी तरीके से ट्रेंड था लेकिन फाइनली वही होता है जो मैंने शुरू में कहा 1633 में मुगल शेंशा शा जहां इसको कैप्चर कर लेता है अब चौथो इंपार की हो चलते हैं बिरार आप देख सकते हैं 1484 से 1572 तक ही है मतलब दोस्तो इस वर तो अकबर है मुगल इंपारर तो देखिए ये डाइनस्टी कौन चूँ करता है फतुल्ला इमाज शाह और नाम इनही के अधार पे शाही डाइनस्टी कौन सी हो जाती है इमाज शाही डाइनस्टी तो ये चौथी डाइनस्टी का नाम भी आप याद रखिए दोस्तो बिरार तालीकोटा में नहीं शामिल था ये हमने पहले भी विज़नगर में देखा है और इसको याद रखना है ये बहुत इंपोर्टेंट फैक्ट है उस वक्ट भी हमने देखा फिर से हम ये बता रहे है लास्टली बिरार को कैप्चर कौन करता है एहमद नगर तो यहाँ पर सवाल समझे बिरार को कैप्चर करने वाले समय मुगल इंपेरर कौन था अकबर था लेकिन अकबर ने कैप्चर नहीं किया कैप्चर किसने किया एहमद नगर इंपायर ने किया और इसमें लास्ट जो है वो है बीदर का किंडम 15-27-16-18 तो यहाँ पर मुगल चैनचा कौन होगा जहांगीर होगा और दोस्तो इस वक्ट क्या होता है किंडम शुरू कौन कर रहा है आमिर अली बरीद तो इसलिए किंडम का नाम बरीद शाही डाइनस्टी रखाता है और यहाँ पर याद रखें 16-18 में सुल्तान इबराहिम आदिल शाह जो बीदर को अटैक करता है और एनेक्स करके इसको बीजापूर किंडम में मिला लेता है तो यहाँ याद रखेंगे दोस्तो पाँच किंडम पाँच डाइनस्टी का नाम तीन मुगलों के द्वारा ले लिया जाता है जिसमें एक शाह जहां दो औरंग जेब और बाकी दोनों को एहमद दगर और बीजापूर ही कैप्चर करती है तो यह चार-पाँच चीजे अलॉंग विट अफकोस चांद बीबी का नाम याद करते हुए आपको इसमें देखना है याद रखना है कि बिरार बैटल अफ तालिकोटा में शामिल नहीं हुआ यही 5-6 फैक्ट से इसको याद रखी अफकोस आर्टेन आर्टिटेक्चर में जो गोल गुमबज और और जो बिल्लिंग्स की हमनी चर्चा की चार मिनार की चर्चा की इनको याद रखिए हमारे एक्जाम के परस्पेक्टिव से बहमनी किंग्नम इतना ही पूछा जाएगा इससे जादा नहीं पूछना चाहिए I hope यह क्लास आपको समझ में आया होगा That's all, thank you, goodbye